नमस्कार साथियों, आगे बढ़ते हैं और जैसा कि हम परीक्षा अध्ययन 2023 कक्षा आठवीं गणित हल solution देख रहे थे, जिसमें हमने अध्याय नंबर दो तक के solution देख लिए थे। आज हम बात करेंगे अध्याय नंबर तीन के solution की। ठीक, तो अध्याय नंबर तीन का जो चैप्टर का नाम है आपके चतुर्भुजों को समझ आ, समझना है ना। क्या दिया गया है? चतुर्भुजों को समझना। तो गाइस, इसका जो इंट्रोडक्शन पार्ट अगर आपको देखना है, अगर आप चाहते हैं कि इसका इंट्रोडक्शन देखें तो आपको डिस्क्रिप्शन में class eighth N C E R T maths की जो है एक लिंक मिल जाएगी, आप उसको ओपन करिए और चैप्टर नंबर तीन को अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। उसका जो इंट्रोडक्शन है काफ़ी अच्छे तरीके से बताया गया है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो निम्नलिखित आकृतियों में कोण एक्स की माप ज्ञात कीजिए। लघु का पहला क्वेश्चन हम देख रहे हैं, तो हमें कुछ आकृतियाँ दे दी गई है और इन इनमें हमें एक्स की माप निकालनी है। तो पहले नंबर की बात करेंगे हम ए की। तो देखो, ये हमें दिया गया है एक चतुर्भुज, कैसे, जैसे एक दो तीन और चार इसमें भुजा बन रही है और एक दो तीन और चार इसमें कोण बन रहे हैं। अब चार भुजा और चार कोण बन रहे हैं, मतलब कि ये एक चतुर्भुज है। तो इसके हमें एक्स की माप ज्ञात करनी है, तो कैसे करेंगे समझ लीजिए। तो प्रश्न जो है आपको यहाँ से नोट कर लेना है। ठीक है, हम डायरेक्ट देखेंगे यहाँ पे solution. ठीक, तो ये है आपके चैप्टर नंबर थ्री और लघु का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और उसका भी ए। तो देखो, चतुर्भुज बन रहा है तो हमको यूँ पता है कि जब भी किसी चतुर्भुज के तीन कोण हमें दे देते हैं और चौथा पूछते हैं तो हम ज्ञात कर सकते हैं। कैसे, हम जानते हैं कि क्या लिखेंगे, हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों अंतः कोणों का योग, अंतः कोणों का योग कितना होता है भैया, तो अंतः कोणों का योग होता है तीन सौ साठ डिग्री। ठीक है, ये लाइन आपको लिख लेनी है। ठीक है, ये ए और बी दोनों में आएगी। ठीक है, किसी भी चतुर्भुज के चारों अंतः कोणों का योग कितना होता है, तीन सौ साठ डिग्री होता है। तो हम यहाँ लिख देंगे। अब हम देखते हैं चार कोण कौन कौन से हैं हमारे पास, एक है पचास, एक सौ तीस, एक सौ बीस और एक्स। तो हम जोड़ देंगे यहाँ पे, तो ये एक सौ पचास, सॉरी ये सिर्फ पचास डिग्री है, प्लस फिर हमें दिया है एक सौ तीस डिग्री, प्लस फिर हमें दिया है एक सौ बीस डिग्री, प्लस फिर हमें दिया है एक्स डिग्री और बराबर अगर हम इन चारों कोणों को जोड़ेंगे तो इनका योग कितना आ जाएगा, तीन सौ साठ डिग्री आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इनको जोड़ लेते हैं आपस में और देख लेते हैं कितना हो रहा है। देखो बीस और तीस पचास, पचास और पचास सौ, दो सौ और तीन सौ, टोटल अगर इनको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ये तीन सौ डिग्री और प्लस में एक्स is equal to तीन सौ साठ डिग्री। ठीक है गाइस, अब हमें यहाँ पे एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तीन सौ को उठा के उस तरफ भेज देंगे तो काय का हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का, तो ये तीन सौ डिग्री माइनस में, तो x is equal to तीन सौ साठ माइनस तीन सौ कितना हो जाएगा आपके साठ डिग्री। तो इस टाइप से आपको जो है इसका मान निकाल लेना है। ठीक, तो ये तो हुआ आपने ए वाला। अब हम बी वाले की बात कर लेते हैं। बी वाला हमें क्या दिया हुआ है, फिर से एक टाइप से चतुर्भुज दे दिया है। ठीक, और इसे भी हल करना है, तो इसे हल कैसे करेंगे समझ लीजिए। ठीक हो, इसमें जैसे हमें दिया है चार कोण, एक है साठ डिग्री, सत्तर डिग्री, एक्स डिग्री, और यहाँ पे हमें कोई कोण दिया नहीं है, यहाँ पे कोण नहीं दिया है, लेकिन इसका बाहर का कोण हमें बताया है ये वाला साइन। इसका मतलब होता है ये समकोण है। कितना है? समकोण है, मतलब कि नब्बे डिग्री है। अगर ये समकोण है तो ये भी क्या हो जाएगा? समकोण हो जाएगा, है ना, क्योंकि एक परपेंडिकुलर मतलब अगर एक लंब लंबवत रेखा के और दोनों ओर कितनी डिग्री का कोण बनता है? नब्बे डिग्री का। तो फिर से हमें क्या लिखना पड़ेगा? तो हमें सेम लाइन लिखनी पड़ेगी यहाँ से। हम जानते हैं कि, तो यहाँ पे आप जो है इसके ऊपर वाले क्वेश्चन की जो ये लाइन है यही आपको लिखनी है कि हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों अंतःकोणों का योग कितना होता है? तीन सौ साठ डिग्री होता है। यह लाइन आपको लिख देनी है, ठीक है गाइस। अब जो चारों कोण हमें मिले हैं हम उन्हें जोड़ लेते हैं। तो पहला कोण हम ले लेते हैं साठ डिग्री, फिर सत्तर डिग्री, फिर एक्स डिग्री और प्लस सॉरी प्लस नब्बे डिग्री इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है। जोड़ लेते हैं इनको, तो ये कितना हो जाएगा? देखो ये साठ और सत्तर मिलके एक सौ तीस, एक सौ तीस और नब्बे कितना हो जाएगा आपके? तो एक सौ तीस में से दस इसको दे देंगे तो ये हो जाएगा सौ, दो सौ और टोटल कितना हो जाएगा? दो सौ बीस डिग्री। तो यहाँ लिख देंगे हम इन तीनों की जगह ये दो सौ बीस डिग्री प्लस में एक्स इज इक्वल टू तीन सौ साठ डिग्री। अब हमें एक्स का मान निकालना है, दो सौ बीस को उस तरफ भेज देंगे तो काय का हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा माइनस का दो सौ बीस। तो एक्स इज इक्वल टू तीन सौ साठ में से दो सौ बीस माइनस करेंगे तो बच जाएगा आपके एक सौ चालीस डिग्री। कितना बच जाएगा? एक सौ चालीस डिग्री, और ये आपका फाइनल आंसर है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे हमने जो देखा है, आज हमने बात की है क्वेश्चन नंबर पहले की, जिसमें ए और बी दो क्वेश्चन हमें दिए गए थे, ठीक है गाइस। तो हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ही सॉल्व किया है, सेकंड को हमने अभी नहीं किया है, हम कल करेंगे उसको, है ना, मतलब अगले वाले वीडियो में, ठीक है गाइस। तो उम्मीद है आपको दोनों क्वेश्चन समझ में आ गए। अगर आपको क्वेश्चन नोट करने हैं तो आप यहाँ से क्वेश्चन नोट कर सकते हैं ये, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.